हेलो दोस्तों, welcome to SANAND GIDC। हाजिर हूँ एक नए वीडियो में एक नई जॉब वैकेंसी के साथ। तो फ्रेंड, एमआरएफ कंपनी में मुंद्रा में जो प्लांट है कच्छ में, वहाँ से वैकेंसी निकला है। वहाँ पे एक टायर मैन्युफैक्चर की कंपनी है। फ्रेंड, एचआर इंटरव्यू है और आपको ये कंपनी रोल पे ही वैकेंसी निकाला गया है और इसमें आपको अप्रेंटिसशिप किया जाएगा। जो लोग Fresher है और एमआरएफ जैसी बड़ी कंपनी में जॉब करना चाहते हैं उनके लिए एक अच्छा मौका निकल के आया है एमआरएफ कंपनी में वैकेंसी करने का। कैसे अप्लाई करना है, कितना घंटे जॉब करना है, क्या फैसिलिटी मिलने वाली है, कहाँ पे आपका इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू में आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट साथ में लेके जाना है, सारी जानकारी मैं आपको इसी वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। फ्रेंड, वीडियो बनाने में और जॉब ढूंढने में बहुत सारी मेहनत लगती है, तो प्लीज़ हमारी मेहनत के लिए एक प्यारा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो फ्रेंड, एमआरएफ कंपनी में वैकेंसी निकाला गया है 2022 रिक्वायरमेंट ट्रेनिंग की आपकी पोस्ट रहने वाली है और ये जो आपकी जॉब है वो परमानेंट जॉब रहने वाली है। तो फ्रेंड, हम आगे बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो कंपनी के नाम की बात करें तो एमआरएफ कंपनी। उसके बाद आगे भी आप देख सकते हो कि आपकी जो जॉब रहने वाली है कंपनी रोल पे, आपकी जॉब जो रहने वाली है वो कंपनी रोल पे परमानेंट जॉब रहने वाली है, आप यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद आपका जो डिपार्टमेंट रहने वाला है प्रोडक्शन, क्वालिटी और मेंटेनेंस। प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में आपको किसी भी प्रोडक्ट को बनाना रहेगा। क्वालिटी डिपार्टमेंट में जो प्रोडक्ट बना है उसकी क्वालिटी चेक करना रहेगा। मेंटेनेंस डिपार्टमेंट में आपको जो भी मशीन है, प्रोडक्शन टीम और क्वालिटी टीम वाले जो मशीन को यूज़ करती है, उस मशीन में कोई खराबी आती है तो वो रिपेयर करने का काम मेंटेनेंस का रहने वाला है। मैं जिस तरीके से एक्सप्लेन करूंगा, जिस तरीके से समझाऊंगा, वो आपको दूसरे किसी भी यूट्यूबर के वीडियो में देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि मैं खुद मेंटेनेंस और का दो साल का मेरा एक्सपीरियंस है। उसके बाद मैं इस वीडियो को एक्सप्लेन कर रहा हूँ। मैं भी एक कंपनी में परमानेंट जॉब कर रहा हूँ। तो फ्रेंड, मैं जो जानकारी दूंगा वो हंड्रेड परसेंट रहेगी, क्योंकि मेरे को भी पता है कि इंडस्ट्री में क्या चल रहा है और कौन सी कंपनी में जॉब करना चाहिए, कौन सी कंपनी में नहीं करना चाहिए। जो वेंडर कंपनियां है किसी भी कंपनी की, तो मैं रिकमेंड करूंगा आप जो वेंडर कंपनी में जॉब करना चाहते हो तो हो सके तो आप कंपनी रोल पे वैकेंसी है तभी जॉब के लिए अप्लाई करें, वरना ना करें तो ही सही है। तो फ्रेंड, ये जो जॉब लोकेशन आपका भरूच गुजरात रहने वाला है। आपकी जो सैलरी रहने वाली है बारह हज़ार तीन सौ पचास रहने वाली है। तो अच्छी खासी सैलरी मान सकते हैं, क्योंकि आप अप्रेंटिस के लिए है। क्वालिफिकेशन जो मांगा गया है वो आईटीआई पास आउट आपका होना चाहिए। जो कि जो ट्रेड की बात करें तो यहाँ पे आप स्क्रीन पे भी देख सकते हो कि कौन-कौन से ट्रेड वालों को लिया जा रहा है। तो मैं एक बार एक्सप्लेन कर लेता हूँ। COPA, diesel mechanical, welder, technology और any other ITI trade one year आपका विथ इन वन ईयर, मतलब कि आपका आईटीआई वन ईयर या टू ईयर ईयर का आपने किया है तो आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे लिखा गया on one only one year ITI pass out वाले अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आप Fresher है तभी अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करें तो 18 से 24 के बीच में आपकी एज होनी चाहिए। फ्रेंड, ये सारी जानकारी मेरे को मेल पे मिला है तो मैंने मेल से ही उठा के यहाँ पे डाला है। ऐसा तो नहीं है कि मतलब मैं मेरे हाथ से कुछ लिखा है। ये सारी जानकारी मेरे को कंपनी से मेल आया था तो वीडियो बनाने के लिए स्पॉन्सर किया था, तो उसी तरह से मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो ये सारी जानकारी मेरे को वहाँ से मिली है, जो कि कंपनी के जो कॉन्ट्रैक्टर है या आप बोल सकते हो ठेकेदार वेकेदार, जो भी आप आपके हिसाब से लैंग्वेज में जो बोलते हो। तो आपको जो डॉक्यूमेंट साथ में लेके जाना है वो है Aadhaar card, PAN card, bank passbook की xerox, biodata, all document, certificate, passport size photo, मतलब कि ऐसा बोल सकते हो आप पूरी फाइल ही लेके चले जाए, क्योंकि ये सारे डॉक्यूमेंट आपके होने चाहिए। आप एक्स्ट्रा भी डॉक्यूमेंट लेके जाए तो अच्छा है। उसके बाद यहाँ पे यहाँ पे जो अप्लाई कर सकते हैं ओनली फॉर राजस्थान स्टेट के कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो डेट, मतलब कि तेईस सितंबर, और जो कैंपस लगने वाला है उसका भी आप एमपी में कैंपस लगने वाला है और आप अप्लाई करना चाहते हो या मोर इन्फॉर्मेशन चाहते हो तो जॉब SANAND GIDC की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ जा पे जाके आप एक बार विजिट कर सकते हो। Thank you for watching, मिलते हैं नए वीडियो में नई जॉब वैकेंसी के साथ।